क्या आपकी स्किन पे बढ़ती उमर के साथ रिंकल्स आ गए हैं या फिर आपकी मसल्स में पेन रहता है along with stiffness and ligaments and tendons या आपके जॉइंट्स की band बजी हुई है क्योंकि आपकी cartilage उमर के साथ गिस गई है इन सभी चीजों से छुटकारा दिलाने के लिए आ गया है एक चमतकारी supplement यानि के collagen ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ ऐसा collagen products को बनाने वाली brands बोल रहे हैं तो चलिए जानते हैं कि इन दावों में इन claims में कितनी सच्चा है क्या वाके में आपको collagen लेना चाहिए अगर लेना चाहिए तो कितना लेना है किस brand का लेना है इसके क्या side effects हो सकते हैं और भी बहुत सारी बाते हम collagen के बारे में कहरेंगे इस वीडियो में तो चलिए let's get started Collagen एक तरह का protein है और ये हमारी body में सबसे ज़ादा abundant protein है मतलब भगवान ने इसको ठूस ठूस के हमारे शरीर में भरा हुआ है To be precise हमारे शरीर के total protein content का 30% हिस्सा collagen ही है और ये primary building block है skin, muscles, bones, tendons, ligaments and other connective tissue का बाकी protein हमें बता ही है कि amino acids से बनता है और क्योंकि collagen भी एक protein है तो ये बना है तीन amino acids के combination से यानि proline, glycine और hydroxy proline से मिलके अब बात आती है कि collagen का काम क्या है हमारे शरीर में तो देखो यार अगर मेरे को एक line में इसको बताना हो तो मैं कहूंगा कि collagen हमारे पूरे शरीर को एक structure प्रोवाइड करता है along with strength and support जिसका मतलब है collagen ज़रूरी है for healthy hair, skin, nails, bones, joints, muscles, blood vessels, digestion और तो और blood clotting and mood healing के लिए भी collagen ज़रूरी है यही नहीं एक healthy gut maintain करने के लिए भी collagen ज़रूरी है total 5 तरगे collagen होते हैं अपने शरीर में लेकिन जो सबसे main है वो है type 1 यानि 90% collagen जो हमारे शरीर में है वो type 1 है बाकि 10% में बचे हुए चारो type आ जाते है अब तक अगर आपने वीडियो ध्यान से देखिए तो आपको समझ में आ गया होगा कि collagen क्या है function क्या है उसके और type कौन कौन से है लेकिन मुद्दे की बात यह है कि पता कैसे चलेगा कि collagen की कमी है शरीर में या नहीं तो देखो यार इसका कोई test नहीं होता है except for type 4 collagen जिसके लिए test होता है जिसको check करके हमें myocardial infraction और breast cancer का पता लग सकता है which means अगर हमें पता करना है कि collagen की कमी है या नहीं तो हमको body के sign and symptoms को observe करना पड़ेगा जैसे skin पे wrinkles बढ़ जाना with age एकदम से skin का लटक जाना आँखों के नीचे गड़े बन जाना tendons और ligaments जो हमारी muscles को bones से attach करते हैं उनमे stiffness आ जाना loss of mobility muscles में दर्द रहना करता है दो levels of collagen देखो भाई with age हमारा शरी उसमें जो collagen की production है वो कम हो जाती है ये एक normal बात है इसके अलावा अगर कोई बंदा smoking करता है बहुत जादा alcohol का save-an करता है मीठा बहुत खाता है especially sugar and refined carbohydrates और excessive exposure to UV light होता है तो body में collagen की कमी हो सकती है जल्दी हो सकती है इसलिए smoking छोड़ दो alcohol consumption पे control रखो मीठा खाना बंद कर दो बंद नहीं कर सकते तो कम ज़रूर कर दो और अगर जादा लंबे time तक धूप में जा रहे हो तो sunscreen use करो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि collagen supplement आपने use करना ही करना है अगर आप एक non-vegetarian हो fish, eggs, chicken, bone broth यानी हड्डियों का soup वगयरा regularly खाते हो तो फिर मेरे को नहीं लगता आपको collagen supplement की ज़रूरत है unless and until आपको बहुत ही active lifestyle है मतलब आप gym करते हो regularly या फिर कोई high intensity sport किलते हो तो फिर supplementation मेरे हिसाब से must है also if you are vegetarian then you should definitely consider using collagen supplement तो जैसे मेरे वाइव के case में जो 36 years old है largely vegetarian है काफी active उसको lifestyle है मतलब वो corporate job करती है घर को भी संभालती है और मेरे साथ gym भी जाती है जब भी उसको time होता है उसकी body काफी सारे sign and symptoms show करने लग गई थी collagen deficiency के जिसकी वज़े से मैंने collagen के बारे में पढ़ना शुरू किया और फिर मेरी तलाश चुरू होई एक बढ़िया और किफायती प्रॉट की जो public domain में information है उसके according मेरे को ये समझ में आया कि collagen supplementation में type 1 collagen होना चाहिए और type 1 collagen हमें मिलता है animal source से उसमें भी जो collagen हमें marine sources जैसे fish से मिलता है उसकी bioavailability सबसे ज़ादा होती है बागी price भी मेरे को reasonable चाहिए था प्रॉट का और ये भी एक condition थी कि प्रॉट की हर serving में कम से कम 5-10 ग्राम collagen हो और composition प्रॉट की मेरे को simple चाहिए दी मतलब ये नहीं हो कि सिर्फ दिखाने के लिए अंदा दून ingredient डाल दी हो अब इतने प्रॉट हैं online कोई भी easily confused हो सकता है इसलिए मैंने जिन जिन brands के protein review करे होते मतलब जो मेरे हिस्टाफ से trust वर्दी brands हैं उनकी site पे collagen ढूढ़ना शुरू किया जैसे muscle natricite, ron, neutra bay, neutra box, true native absorbs, zenith as it is और finally मैंने ये true native का beauty fiber मंगबाया जो मेरे को बड़ा 1115 रुपए का discount वगयरा मिलागे और इसी composition pretty straight forward है collagen इसमें मिलता है 5 gram और अच्छी बात ये है कि marine collagen ही है इसमें उसके साथ 2.7 gram fiber मिलता है जो कि एक added advantage देता है मतलब इससे आपका gut healthy रहेगा और gut healthy तो सब कुछ healthy और 25 mg hyaluronic acid मिलता है हालागी मेरे हिसाब से hyaluronic acid की quantity कम है मतलब around 100 mg तो होनी चाहिए भी बाकि मैंने लगे हाथो इनका एक everyday fiber भी आता है वो भी मंगवाया है for my mother and father और मैं भी उसको use करके देखूंगा उसका review भी आपके साथ जल्दी ही share करूंगा इस product को मेरी wife use कर रही है और 2-3 हफते के बाद में मैं आपके साथ results share करूंगा और बताऊंगा कि भाई कुछ फाइदा हुआ भी या नहीं हुआ by using this product अभी के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि product की कोई smell नहीं है मतलब मैंने काफी reviews में पढ़ा है कि marine collagen वाले जो product होते है उनमें अजीव सी fish जैसी smell आती है तो ऐसा इसमें कुछ भी नहीं है जो इसका taste है सुखा काने पे वो भी fishy नहीं है बलकि हलका सा sweet taste इसका आता है और पानी में तो आपको पता ही चलेगा कि कुछ mix करा हुआ है literally tasteless है बागी ये product flavored भी आता है यानि mango और mixed fruit flavors में पर मैंने unflavored ही मंगवाया क्योंकि उसकी flexibility रहती है आप किसी भी चीज में mix करके इसको पी सकते हो देखो यार वैसे तो collagen supplements पे बहुत जादा conclusive clinical trial data नहीं है इसलिए सिर्फ studies के basis पे ये बोल पाना कि भाई ये काम करता है या फिर ये बोल पाना कि इसका कुछ फाइदा नहीं होता ये बगवाज supplement है मेरे इसाफ से बेवकुफी होगी इसलिए मैंने इस product को मंगवाया है और within a month मैं आपके साथ अपनी wife का experience शेयर करूँगा बताऊँगा आपको कि क्या fire होए या क्या side effects हमें face करने पड़े अगर ऐसा कुछ हुआ तो बाकि आप बताओ यार कि आपने कभी collagen supplements यूज करें हैं अगर किये हैं तो आपका experience कैसा था किस brand का आपने use करा था क्या आपने true native का ये product या फिर कोई और product यूज करा है अगर किया है तो उसका भी feedback आप comments में चिपका सकते हो with that it's time to sign off बहुत जल्दी इस video का part 2 आएगा so stay tuned bye bye